सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल Career Gyan पर। दोस्तों एक बार फिर हम आपके लिए NHM की एक और नई भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने एक बार फिर से नया नोटिस जारी कर दिया है, जिसके तहत वे यहां पर Community Health Officer यानी CHO के खाली पदों को भरने के लिए बम्पर भर्ती करने जा रहे हैं। 400 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं जिनको भरने के लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। 12वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कोई आवेदन शुल्क भी जमा नहीं कराना होगा, बिल्कुल फ्री आप आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया की वैकेंसीज हैं, सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट्स भारत के किसी भी राज्य से इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए, कैसे आप इस भर्ती के ऑफिशियल नोटिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो। इन सब चीज़ों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट्स क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस भर्ती की पूरी जानकारी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन यानी कि NHM के अंतर्गत ये भर्ती होने जा रही है, जहां पर पोस्ट का नाम है Community Health Officer यानी कि CHO। इस पोस्ट के लिए यहां पर 400 वैकेंसीज हैं जिनको भरने के लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो कैंडिडेट का कम से कम 12वीं क्लास पास होना जरूरी है, प्लस उनके पास जीएनएम का डिप्लोमा या फिर कोई मेडिकल डिग्री होनी जरूरी है इस भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए। आयु सीमा आपकी 45 साल मैक्सिमम रखी गई है। सैलरी आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग पे कर दी जाएगी। फीस आपको इस भर्ती पर जमा नहीं करानी है, बिल्कुल फ्री आप आवेदन कर सकते हो। सिलेक्शन यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट के आधार पर किया जाएगा। ऑफलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। वेबसाइट है J K N H M dot com. Job location Jammu और कश्मीर है। ऑल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो। डेट की अगर इस भर्ती की बात करें तो इस भर्ती पर आवेदन करने की लास्ट डेट 31 दिसंबर 2020 है। तो दोस्तों ये थी NHM की इस भर्ती की पूरी जानकारी। इसके बाद भी दोस्तों अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप डायरेक्टली इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ को ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती के ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट की पीडीएफ का डायरेक्ट सोर्स लिंक है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट खुल जाएगा। ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। यहाँ से आप पूरी डिटेल विस्तार पूर्वक वन बाय वन करके रीड कर सकते हो, जैसे कि क्या पोस्ट का नाम है, कितनी उसके लिए नंबर ऑफ वैकेंसीज है, कितनी सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, क्या लास्ट डेट है, ये पूरी डिटेल आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई है, जो आपको यहाँ से वन बाय वन करके एक्यूरेट वे में रीड करनी है। और पूरी डिटेल यहाँ से रीड करने के बाद आप सिंपली इस भर्ती के लिए ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट भी आपको यहीं पर प्रोवाइड करा गया है।
ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट है। इसके अकॉर्डिंग आपको अपनी पूरी डिटेल एक्यूरेट वे में फिलअप करनी है और इसे लास्ट डेट से पहले पहले ऑफिशियल एड्रेस पर सबमिट कर देना है। ऑफिशियल एड्रेस भी आपको ऊपर ही प्रोवाइड कराया गया है, जहां पर आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरकर सबमिट करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपके लिए ऐसी ही बिग गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट अपने इस चैनल पर अपलोड करते हैं।